आप देख रहे हैं lifejeo. मेरे चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। आज हम बात करेंगे एसएससी में दिव्यांग व्यक्तियों द्वारा भरे जा रहे फॉर्म के बारे में। खाली बात ही नहीं करेंगे, उनको एक जानकारी देंगे। काफ़ी कैंडिडेट ऐसे हैं, काफ़ी बच्चे ऐसे हैं जिन्हें ये नहीं पता होता कि इस फॉर्म में उन्हें काफ़ी सहायता मिल जाती है फॉर्म फिल करने के दौरान, उन्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। काफ़ी कैंडिडेट ऐसे होते हैं जो आँख से सही ढंग से देख नहीं पाते, सुन नहीं पाते, उनके दोनों हाथ काम नहीं करते, लेकिन वो परीक्षा के उन्होंने फॉर्म भरे हैं। तो इसी के रिगार्डिंग हम आज बात करेंगे कि उनको कैसे सहायता मिलेगी। देखिए, जो इनका ऑफिशियल इनकी जो वेबसाइट है उस पर भी इनके जो नोटिफिकेशन है उसके अंदर इन्होंने साफ लिखा हुआ है कि उन कैंडिडेट्स को सहायता दी जाएगी और उनका एक क्राइटेरिया है, उसके अनुसार अगर वो अपने साथ जो प्रलिपिक लेके आएंगे वो उन, उनकी, उनकी सहायता कर सकते हैं। और जो विभाग है वो भी एक प्रलिपिक उपलब्ध कराएगा अगर वो लेना चाहे तो। इसमें इन्होंने जो दृष्टिहीन व्यक्ति है, जो मस्तिष्क से पक्षाघात है और जिनके हाथ काम नहीं कर रहे, उन सब अभ्यर्थियों को प्रलिपि की सुविधा दी जाएगी, ऐसा इनके नोटिफिकेशन में भी लिखा हुआ है। अ, इनका एक प्रोफॉर्मा है जो जिसमें एक मुख्य चिकित्सा अधिकारी और या सिविल सर्जन या चिकित्सा अधीक्षक से इस आशय का प्रमाण पत्र प्रस्तुत करने पर प्रलिपि की सुविधा प्रदान की जाएगी। कहने का मतलब उनको एक प्रमाण पत्र देना होगा जी हमें वाकई एक प्रलिपि की आवश्यकता है और हम इतने ज़्यादा दिव्यांग हैं या डिसेबल्ड हैं कि हमें सहायता की जरूरत है। अगर वो ऐसे प्रमाण दे देंगे तो उनको ये सहायता परीक्षा में दी जरूर दी जाएगी। दूसरी बात, सबसे मेन बात यह है कि जब वो फॉर्म फिल करेंगे, जब फॉर्म भर रहे होंगे तो उस फॉर्म में ऑप्शन होता है कि आपको सहायता चाहिए यस या नो। अगर उन्होंने उस पर यस कर रखा होगा, ये सहायता तभी मिलेगी। अगर गलती से आपने उसमें नो कर दिया तो फिर वो सहायता आपको नहीं मिलेगी। शारीरिक दिव्यांग अभ्यर्थियों को प्रतिलिपिक पाठ वाचक की सुविधा सिर्फ तभी प्रदान की जाएगी अगर उन्होंने ऑनलाइन आवेदन फॉर्म में इस विकल्प का चयन किया होगा। ये इनके नोटिफिकेशन में साफ लिखा हुआ है इन्होंने। आगे चलते हैं।
अभ्यर्थी के पास अपने प्रलिपिक, यानी कि उनका जो अपना खुद साथ लेके आएगी प्रलिपिक, वो उससे परीक्षा दिलवा सकते हैं या उनकी सहायता उनसे ले सकते हैं, या फिर आयोग है वो भी एक प्रलिपिक मुहैया कराएगा उनको। तो ये उनके ऊपर है कि आप दोनों में से कौन सा प्रलिपिक लेना चाहते हो। ये उनको एक छूट प्रदान की गई है, मतलब कैंडिडेट्स को जो दिव्यांग व्यक्ति है। यदि अभ्यर्थी द्वारा अपने प्रलिपिक का विकल्प दिया जाता है, कहने का मतलब उनका कहना है कि आप अपने साथ जो प्रलिपिक लेके आए हो, अगर आप उसी से सहायता लेना चाहते हो तो उसकी जो योग्यता है आपसे कम होनी चाहिए। कहीं ऐसा नहीं हो कि आपने कर रखी है 12th पास और उसने कर रखा है ग्रेजुएशन, तो इस स्थिति में वो परीक्षा या प्रलिपिक की आप सहायता नहीं ले पाएँगे। सबसे मेन यह है कि जो प्रलिपिक आप लेके आएँगे उसके आईडी प्रूफ उसके साथ होनी चाहिए, उसके जो मूल दस्तावेज है, जो उसके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है, और जो जैसे कि आधार कार्ड, पैन कार्ड या स्कूल के जो सर्टिफिकेट है, वो उसको मूल कॉपी साथ लेके चलनी पड़ेगी, उनकी एक एक फोटो कॉपी भी उसको करा के रखनी पड़ेगी और वो सेल्फ अटेस्ट भी होनी चाहिए, क्योंकि जब परीक्षा हॉल में वेरीफाई करने के लिए अधिकारी आएँगे तो वो सब देखेंगे वो, और अगर उनमें से वो दस्तावेज गलत पाए जाते हैं तो होगा क्या कि वो दोनों अभ्यर्थी इस परीक्षा से बाहर हो जाएँगे। तो इस बात का आपको ख्याल रखना है बहुत ज्यादा। किसी अभ्यर्थी का प्रलिपिक इस परीक्षा के अभ्यर्थी नहीं होना चाहिए। कहने का मतलब यह है कि जो दिव्यांग कैंडिडेट है वो तो पेपर देगा ही देगा, पर जो प्रलिपिक अपने साथ लेके आएगा वो, तो वो भी इस परीक्षा का अभ्यर्थी नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं कि उसने भी फॉर्म भर रखा हो और वो भी फॉर्म भरे, मतलब परीक्षा दे, तो फिर ऐसे में दोनों कैंडिडेट बाहर हो जाएँगे। तो इस बात का भी आपको विशेष ख्याल रखना है। और इसके अलावा ऐसे व्यक्ति जो प्रलिपि की सहायता नहीं लेना चाहते, कहने का मतलब वो डिसेबल तो है पर उनकी सहायता नहीं लेना चाहते, तो ऐसे व्यक्ति, ऐसे कैंडिडेट को भी 20 मिनट का अतिरिक्त समय मिलेगा। इन्होंने साफ लिखा हुआ है कि ऐसे दिव्यांग व्यक्तियों को 20 मिनट का उनको अतिरिक्त समय दिया जाएगा परीक्षा के अंदर, और उन्हीं को दिया जाएगा जो कहने का कैंडिडेट handicapped है और जो सहायता लेना चाहते हैं प्रलिपि की, पर उनको भी सहायता, मतलब उनको भी 20 मिनट का टाइम मिलेगा फालतू, जो प्रलिपि की सहायता नहीं लेना चाहते हैं, लेकिन वो handicapped या फिर दिव्यांग या डिसेबल्ड जो भी है, तो उनको भी ये 20 मिनट का अतिरिक्त समय मिलेगा। इसके अलावा इनका एक नोटिफिकेशन और है कि आप प्रलिपिक के अलावा परीक्षा परिसर में तीसरे व्यक्ति को नहीं ला सकते अपने साथ। मतलब एक तो आप हो गए, एक आपका प्रलिपिक हो गया जो आपकी सहायता करेगा, और आप उसके साथ जो एक व्यक्ति और होगा अलग से, कोई लेना चाहो ला, लाना चाहो तो उसको आप नहीं ले पाओगे। कहने का मतलब यही है कि आप स्वयं आओगे और आपका प्रलिपिक आएगा, इसके अलावा तीसरा व्यक्ति अंदर कोई नहीं आएगा। ये इनके आदेश हैं। तो ये एक छोटी सी जानकारी थी जो मैंने उन दिव्यांग भाई बहनों को दी है जो परेशान हो रहे होंगे कि जी हम परीक्षा कैसे दे पाएंगे और काफ़ी ज़्यादा डिसेबल्ड हैं, तो उन सबको ये पढ़ लेना चाहिए ध्यान से और पेपर की तैयारी करनी चाहिए, क्योंकि ये सोच के ना बैठें कि लास्ट डेट अभी काफ़ी दूर है और तैयारी कर लेंगे। फॉर्म भरने का मतलब यही है कि आप फॉर्म भरने के बाद फुल तैयारी करें और पूरे कॉन्फिडेंस के साथ एग्जाम दें। हमारी और लगभग सभी लोगों की शुभकामनाएं आपके साथ हैं, आप जरूर सफल होंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में। एसएससी के ऊपर और भी बहुत सी जानकारियां जो आप लोगों को मैं साझा करता रहूँगा। धन्यवाद।